हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2023 के स्पेशल एग्जाम का हम एक नया एनालिसिस लेकर आ रहे हैं और इस एनालिसिस में अपन 22 से 30 अगस्त तक का सभी शिफ्ट के क्वेश्चंस कवर करेंगे। गाइस इससे पहले हम जीके वाला वीडियो जो है ये आपको दे चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा उस वीडियो को। इसके अलावा SCIENCE वाला ये वीडियो है, SCIENCE के हम टॉप 150 क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं। हमने जीके वाले 300 क्वेश्चन आपको कवर करवा दिए हैं, उस वीडियो को देख लीजिएगा। यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आई बटन पर आप क्लिक कर लीजिएगा, हम आपको उसके लिंक दे देंगे। क्लियर है? तो इस वीडियो में अपन 22 तारीख से लेकर 30 तारीख तक जितने भी SCIENCE के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे All shift के क्वेश्चंस कवर करेंगे इस वीडियो में। इस वीडियो की पीडीएफ के लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगी। टेलीग्राम पर हम सभी पीडीएफ डाल चुके हैं, तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। ये कुछ ऑनलाइन कोर्सेज है, जैसे कि पुलिस वाली टेस्ट सीरीज है, अगर आपने इनरोल नहीं किया है तो कर सकते हैं। क्लियर है गाइज? और एक और चीज़ मैं बता दूं गाइज, हमारा जो एग्जाम टाउन चैनल है इस पर हमने नया वीडियो दे दिया है पुरस्कार सम्मान वाला। क्लियर है? वहां से आपकी हर दिन एग्जाम में पांच नंबर के क्वेश्चन बन रहे हैं, तो अगर आपने वो वीडियो देख लिया तो आपके पांच नंबर पक्के हो जाएंगे। और जरूर से देख के जाएगा, डेली बेसिस पर क्वेश्चंस बन रहे हैं, हम आपको विद प्रूफ के साथ बता रहे हैं, हर शिफ्ट में क्वेश्चन बन रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, अभी डाला है जस्ट, तो आप जल्दी से जाकर देख लीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं हम SCIENCE का हमारा पहला क्वेश्चन। इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी करके रख लीजिएगा। गाइज आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भूपर्पटी के नीचे स्थित वह स्थान जहां कंपन आरंभ होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे भूकंप का फोकस बोला जाता है, भूकंप का उसको फोकस बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसने की? तो चेचक के टीके की जो खोज की एडवर्ड जेनर के द्वारा की गई। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन निकल कर आ रहा है ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन की हम बात करते हैं, देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट, बेसल क्या है? बेसल क्या है ये क्वेश्चन है। कोई चीज जो आधारभूत होती है वहां किसी वस्तु का आधार या निचली परत बनाती है उसको बेसल बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, बल इंटू विस्थापन क्या होता है? तो ये कार्य होता है, बल इंटू विस्थापन कार्य के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है, कंपोजिट क्या होता है? तो कंपोजिट पदार्थ दो या अधिक पदार्थों से निर्मित पदार्थ हैं जिनके अवयवों की भौतिक एवं रासायनिक गुण बहुत भिन्न होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा नॉन स्टिक बर्तन की सतह पर लेपित होता है? तो यह टेफ्लॉन होता है। अगला क्वेश्चन है, मिर्च कौन सी फसल की किस्म है? तो मिर्च जो आती है ये नकदी फसल के अंतर्गत आती है, नकदी फसल ये है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कितने दिन में करती है? तो पृथ्वी सूर्य की जो परिक्रमा करती है ये करती है पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा यानी कि एक परिक्रमा तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटे अड़तालीस मिनट पैंतालीस दशमलव पाँच एक सेकंड में पूरा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाश गंगा का वर्णन किस वैज्ञानिक ने किया? तो थॉमस राइट के द्वारा किया गया आकाश गंगा का वर्णन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूनेरिया किस वर्ग का है? तो फ्यूनेरिया जो आता है ये ब्रायोफिट ब्रायोप्सा जो वर्ग होता है ब्रायोप्सिडा इसमें आता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है प्रोकैरियोटिक या प्रोकियारियोटिक किस वर्ग में से है? तो ये मोनेरा वर्ग से है, प्रोकिरायोटिक। अगला क्वेश्चन है भूकंप की तीव्रता मापने का यंत्र कौन सा है? तो सिस्मोग्राफी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे आसपास के वातावरण को क्या कहते हैं? तो पर्यावरण आप सभी को पता ही है, आपने पढ़ा होगा। अगला क्वेश्चन है अम्लीय वर्षा का पीएच मान कितना होता है? तो अम्लीय वर्षा का पीएच मान होता है 5.6 से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन है जेम और सुकेश बनाने के लिए किस परिरक्षक का उपयोग किया जाता है? तो सोडियम बेंजोएट और सोडियम मेटा बाइसल्फाइट का यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है? तो सात से अधिक होता है क्षारीय विलयन का पीएच मान। पांच जगत का वर्गीकरण किसने किया था? तो ये आर एच विटकर के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बल की दिशा में विस्थापन के साथ बल के गुणनफल द्वारा क्या दर्शाया गया है? तो कार्य दर्शाया गया है या जाता है। अगला क्वेश्चन है भविष्य का ईंधन क्या है? तो हाइड्रोजन जो है ये भविष्य का ईंधन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वातावरण में विषाक्तता होने पर किसको हानि होती है? तो मनुष्य को हानि होती है। मनुष्य आपका करेक्ट आंसर रहेगा, मानव या मनुष्य, इस तरह से आपका ऑप्शन मिले थे। जलोढ़ मिट्टी और शुष्क मिट्टी का रंग कैसा होता है? तो जलोढ़ मिट्टी का रंग हल्के भूरे रंग की होती है और शुष्क मिट्टी जो होती है ये लाल भूरे रंग की होती है। अगला क्वेश्चन है आयोडीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो घेंगा रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निराई के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो खुरपी का यूज किया जाता है निराई या निंदाई के लिए। अगला क्वेश्चन है फाइलम चेरीफेरा को किस वर्ग में वर्गीकृत किया जा गया है? तो स्पंज वर्ग में वर्गीकृत किया गया है फाइलम चेरीफेरा को। अगला क्वेश्चन है क्लोरोफाइसी शैवाल कैसे होते हैं? तो ये हरे शैवाल होते हैं, इन्हें समुद्री घास पात भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैल्शियम क्रिस्टल शरीर के किस क्षेत्र का एक सामान्य हिस्सा है? तो कान का एक सामान्य हिस्सा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्य का एसआई मात्रक क्या है? तो ये जूल होता है। कार्य का एसआई मात्रक क्या है? जूल। क्लियर है? एग्जाम टाउन पर विजिट नहीं किया तो कर लीजिएगा, हमने नया वीडियो दे दिया है। जल्द ही आपके लिए स्पोर्ट्स अवार्ड वाला वीडियो आएगा, वहां से भी काफी ज्यादा क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं, तो वो वीडियो भी जल्द आएगा। इस वीडियो को नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। और कब तक कई सारे वीडियो हम आपको दे चुके हैं जहां से लगातार क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। ये कुछ ऑनलाइन कोर्सेज है, ई बुक है, टेस्ट सीरीज है, इनकी मदद से आप अपना स्कोर में काफ़ी इंक्रीज कर सकते हैं। स्कोर क्लियर है इनकी मदद से। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट आपको मिल रहा है, सभी की लिंक डलिए, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। गाइज हमारा पहला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? देखिए आम का जो वैज्ञानिक नाम है मैंगीफेरा इंडिका है, आप सभी को आई थिंक पता होगा। और ये चीज़ें बेसिक है, कई बार आपकी एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं। अगला क्वेश्चन है अंडा देने वाला स्तनधारी निम्न में ऐसा कौन सा है? तो ये प्लेटिपस है। जूल किसका मात्रक है? तो जूल जो है ऊर्जा या कार्य का मात्रक होता है।
एक स्थितिज ऊर्जा होती है, दूसरी ऊर्जा कौन सी होती है? तो गतिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर किससे प्राप्त होता है? तो अगर जो होता है ये लाल शैवाल से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? ऊर्जा इसको बोला जाता है कार्य करने की क्षमता को। सब्जियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ओलेरीकल्चर बोला जाता है सब्जियों के अध्ययन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो पोमोलॉजी फलों के अध्ययन को कहते हैं, याद रखिएगा पोमोलॉजी जो है ये फलों के अध्ययन को कहा जाता है। रेडियो का आविष्कार किसने किया? तो गुल्लिक, देखिए गुग्लिल्मो मार्कोनी के द्वारा रेडियो का आविष्कार किया गया, गुग्लिल्मो, याद रखिएगा इनका नाम। अगला क्वेश्चन है, टेरिडोफाइट्स में कितने वर्ग होते हैं या इनके कितने वर्ग होते हैं? तो चार वर्ग होते हैं टेरिडोफाइट्स के। अगला क्वेश्चन है, सेल्यूलोज की परत किस शैवाल की होती है? तो लाल शैवाल की होती है सेल्यूलोज की परत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायराइट रत्न किस रंग का होता है? तो पायराइट रत्न जो होता है ये चांदी पीला से सुनहरा धात्विक होता है। रसोई में किस ईंधन का उपयोग नहीं किया जाता? पेट्रोल का यूज नहीं किया जाता है रसोई में। अगला क्वेश्चन है, पपीता का रंग पीला क्यों होता है? तो फलों के गूदे के क्रोमोप्लास्ट में उपस्थित कैरोटीन और जेंथोफिल पिगमेंट अर्थात केरिकॉन्थेसिन की उपस्थिति के कारण पीले रंग का ये होता है या पपीते पीले रंग का होता है। अगला क्वेश्चन है, मधुमक्खी का जहर कैसा होता है? तो ये अम्लीय होता है, अम्लीय आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अमरबेल किसका उदाहरण है? तो ये एक परजीवी है अमरबेल। निम्नलिखित में से किस उर्वरक में नाइट्रोजन की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो ये यूरिया में होती है, यूरिया याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए मिट्टी का आदर्श पीएच मान कितना होना चाहिए? छह से सात के बीच में। क्लियर है। ऊर्जा किसमें छिपी होती है? तो गुप्त उष्मा में छिपी होती है ऊर्जा। पौधों में कितने प्रकार की जड़ें पाई जाती है? दो प्रकार की, एक मूसला जड़ें, दूसरी रेशेदार जड़ें। अगला क्वेश्चन है, कीमोथेरेपी किसके लिए होती है? तो कैंसर कोशिकाओं को मारने के लिए कीमोथेरेपी की जाती है। अगला क्वेश्चन की और आगे बढ़ते हैं, न्यूनतम ज्वलनशील रेशा फाइबर कौन सा है? तो यह है नाइलॉन, पॉलिस्टर, कपास, सूत, टेरिलीन। ब्लड का लाल रंग जो होता है ये क्यों होता है? तो हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ब्लड लाल या खून का रंग लाल होता है। क्लोरोफिल किसमें पाया जाता है? तो ये पत्तियों में पाया जाता है क्लोरोफिल। शक्ति का मात्रक क्या है? तो वॉट होता है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो दूरी की इकाई होती है प्रकाश वर्ष। दूरी का एसआई पद्धति में मात्रक क्या होता है? तो मीटर होता है। आदर्श मिट्टी का पीएच मान कितना होता है? तो छह से सात के बीच में ये होता है। इसके अलावा एक जूल लगभग कितने, किसके बराबर होता है? एक जूल लगभग जीरो दशमलव दो चार कैलोरी के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी या कौन मिट्टी में प्रदूषण का स्रोत नहीं है? निम्नलिखित में से कौन मिट्टी में प्रदूषण का स्रोत नहीं है? तो खाद करेक्ट आंसर आपका रहेगा। प्लाज्मा लाल रक्त कोशिकाएं, सफेद रक्त कोशिकाएं, प्लेटलेट्स किसका भाग है? तो ये रक्त का भाग है। अगला क्वेश्चन है, उत्प्रेरक के रूप में किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो उत्प्रेरक के रूप में जो धातु यूज की जाती है पैलेडियम जी पी डी।
रेडियम, रोडियम, आरएच और इसके साथ प्लेटिनम पीटी होता है। अगला क्वेश्चन है, ऊतक क्या है? ऊतक क्या होता है? तो किसी जीव के शरीर में कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं, जिनकी उत्पत्ति एक समान हो और वे विशेष कार्य करती हों। अगला क्वेश्चन है, पौधों की पंक्तियां, पंक्तियों के बीच कृषि फसलों को उगाना किस रूप में जाना जाता है? तो तांगिया प्रणाली इसको बोला जाता है। इनमें से कौन सा मृदा प्रदूषण का कारण नहीं है? तो पेड़ लगाना, बिना जुताई की खेती करना, फसल चक्र, ये इसी में से किस कोई भी मृदा प्रदूषण का कारण नहीं है। अगला क्वेश्चन है, टेरिडोफाइट्स की क्या विशेषता होती है? तो आवास, पौधों का शरीर, पौधे का शरीर, तना, जड़ें, पत्तियां, संवहनी ऊतक, ये सभी टेरिडोफाइट्स की विशेषता है। जब तक सेकंड में ऊर्जा के एक जूल का उपयोग किया जाता है तो उपयोग की जाने वाली शक्ति को क्या कहते हैं? जब एक सेकंड में ऊर्जा के एक जूल का उपभोग किया जाता है तो उपभोग की जाने वाली जो शक्ति है उसको एक वोट बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी व्यक्ति का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है तो चंद्रमा पर उसका भार कितना होगा? 600 किलोग्राम, 60 किलोग्राम होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा जल प्रदूषण का उदाहरण नहीं है? तो एरोसेल करेक्ट आंसर रहेगा, एरोसेल इसको बोला जाता है। कौन सा ठोस अपशिष्ट नहीं है? करेक्ट आंसर रहेगा भोजन की बर्बादी। केंद्रक कोशिका झिल्ली किसमें पाई जाती है? तो ये यूकैरियोटिक्स को में पाई जाती है। एक केजी कितने न्यूटन होता है? तो ये 9.8 न्यूटन होता है। क्लियर है गाइस? एक केजी कितना होता है? 9.8 न्यूटन होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोटनी घर्षण सर्पी घर्षण से कब होता है, है ना? तो इस तरह का जो क्वेश्चन है कम होता है ज़्यादा होता है, इस तरह से चीज़ें थी, एग्जैक्ट नहीं मिल पाता। हमने दोनों की डेफिनेशन आपको बता दी थी। सर्पी घर्षण जब एक सतह दूसरी सतह पर फिसलती है तो सतहों के बीच में लगने वाला जो घर्षण है सर्पी घर्षण होता है। और लोटनी जो घर्षण है यह है जब एक निकाय दूसरे निकाय की सतह पर लुढ़कता है तो उसकी गति के प्रतिरोध को लोटनी घर्षण बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप अच्छे लोगों के साथ रहोगे तो आपकी स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मानसिक स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोग कैसे ठीक किए जाते हैं? तो चिकित्सा के माध्यम से ठीक किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, शैवाल का हरा रंग किसके कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की बाहरी परत क्या कहलाती है? तो इसको स्थल मंडल बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, उष्मा से जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे क्या कहते हैं? तो उष्मीय ऊर्जा उसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमक का दूसरा नाम क्या है? सोडियम क्लोराइड होता है। हैजा रोग रिक्त स्थान के कारण होता है, तो जीवाणु के कारण ये होता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइपोथैलेमस क्या करता है? तो शरीर का तापमान जो है टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है, इसको नियंत्रित। उष्मा से प्राप्त ऊर्जा होती है तो भूतापीय ऊर्जा ये होती है। निम्नलिखित में से कौन अजैविक नहीं है? शैवाल, कवक, बैक्टीरिया, खमीर आदि ये जो है अजैविक नहीं है। प्रकाश का वेग सबसे अधिक कहाँ होता है? तो निर्वात में होता है। बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरंगदैर्घ्य को किसमें निरूपित किया जाता है? लेमडा में।
तरंगदैर्घ्य को निरूपित किया जाता है। कागज के पीले पड़ने का कारण क्या है? लकड़ी में मुख्य रूप से दो पॉलिस्टर होते हैं, पॉलीमर होते हैं, सेल्यूलोज और लिग्निन, है ना, लिग्निन। तो यहाँ लिग्निन है जिसके कारण कागज पीला पड़ता है, तो लिग्निन इसका कारण है। अगला क्वेश्चन है, तरंग संख्या का विमीय सूत्र क्या होता है? तो y बराबर ए साइन ब्रैकेट बंद B T minus C X bracket बंद, ये आपका सूत्र है, विमीय सूत्र है तरंग संख्या का। औद्योगिक कारखानों से निकला वेस्ट पदार्थ क्या कहलाता है? तो औद्योगिक अवशिष्ट को बोला जाता है। गर्भावस्था के दौरान औसतन वजन कितना बढ़ जाता है? तो तेरह किलोग्राम तक बढ़ सकता है। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रा में क्या होता है? मुकुलन एक प्रक्रिया है जिसमें मूल जीव के शरीर पर एक वृद्धि बनती है जो फिर अलग हो जाती है तथा खमीर हाइड्रा जैसे नए जीव बन जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियम किस खनिज से प्राप्त होता है? तो पिच ब्लेड से ये प्राप्त होता है। शैवाल का जनन अंग कौन सा है? कायिक, अलैंगिक, लैंगिक जनन सभी आते हैं। अगला क्वेश्चन है, सोनार का प्रयोग किसके लिए किया जाता है या किस लिए किया जाता है? पानी में वस्तुओं की दूरी, दिशा और वेग को मापने के लिए सोनार का यूज किया जाता है। प्राथमिक क्षेत्र में क्या शामिल नहीं है? अस्पताल शामिल नहीं है। व्यावसायिक फसल कौन सी नहीं है? बाजरा व्यावसायिक फसल नहीं है। मानव शरीर में सबसे ज्यादा कौन सा तत्व है? तो ऑक्सीजन है। ऑडोमीटर उपकरण का उपयोग करके क्या मापा जाता है? तय की गई दूरी को। एस ओ टू रिक्त स्थान एस ओ टू वायु प्रदूषण का सूचक है, तो लाइकेन जो है ये एस ओ टू वायु का प्रदूषण का सूचक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा आर्थ्रोपोडा संबंधित है? तो टिड्डी, तिल्ली, तितली, बिच्छू, झींगा, ये सभी जो है आर्थ्रोपोडा में आते हैं। गन पाउडर का आविष्कार किसने किया? रोजर बेकन ने किया। डी डीटीपी का जो टीका लगाया जाता है ये क्यों लगाया जाता है? तो डिप्थीरिया, पार्टुसिस और टेटनस रोग से बचाव के लिए। इनमें से कौन सा धातु है, है ना, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन, तो ये सभी धातु है, क्लियर है, तो कोई विकल्प, विकल्प जो है सही नहीं है। मुर्गी को खिलाए जाने वाले दाने में कौन सा विटामिन सर्वाधिक होता है? तो विटामिन ए और के सर्वाधिक होता है। विटामिन ए निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो गाजर में पाया जाता है। मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन से अर्धचालक होते हैं? तो सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम, आर्सेनाइड, ये सभी जो है अर्धचालक हैं। मनुष्य की सामान्य स्वच्छ आंख के लिए स्पष्ट दूरी की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी तो ये होनी चाहिए 25 सेंटीमीटर। स्टार फिश का वर्ग कौन सा है? तो एस्टो एस्टेरोइडेया आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मोटर कार में प्रयुक्त चालक का दर्पण कौन सा होता है? तो उत्तल दर्पण ही होता है, जो पीछे का साइड चालक जो होता है, ड्राइवर पीछे की साइड का दृश्य देखने के लिए यूज करता है, ये अवतल दर्पण होता है। जलवायु को क्या प्रभावित नहीं करता है? तो देशांतर प्रभावित नहीं करता है। क्लियर है? तो गाइज ये कितने क्वेश्चन थे? 150 क्वेश्चन थे, हमने कवर करवा दिया आपको, और 22 से लेकर 30 तक के ये थे। इससे पहले भी हम आपको वीडियोस दे चुके थे 12 तारीख से लेकर 21 तारीख तक का, और 12 से 21 तक का तो ये हो गया, अब 22 से 30 तक का ये हो गया, यानी कि आपका 12 तारीख से लेकर 30 तारीख तक का कंप्लीट हो चुका है SCIENCE और जीके। उन वीडियो नहीं देखे उनके, तो आप देखिएगा जाकर, वहाँ पर आपके सभी क्वेश्चंस कवर हो चुके हैं 12 से 30 तक के जीके और SCIENCE के। क्लियर है?
तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, एग्जाम टाउन पर विजिट अभी तक नहीं किया है तो कर लीजिएगा, क्योंकि पुरस्कार सम्मान वाली वीडियो दे दी है, सीधे सीधे पाँच पाँच क्वेश्चन आपके एक एक शिफ्ट में बन रहे, तो वो वीडियो सबसे ज़्यादा जरूरी है। कोई वीडियो देखे ना देखे, कोई टॉपिक पढ़े ना पढ़े, सबसे पहला काम आपका वही होना चाहिए कि इस टॉपिक को आप कंप्लीट कर लीजिएगा, क्योंकि हमने बड़ी मेहनत से आपके लिए बनाकर आपको दिया है आप सभी की डिमांड पर। तो आप ज़रूर से उसको देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, ताकि हम आपके लिए और भी जो वीडियोज़ है, जो जो टॉपिक आपके आ रहे हैं, उन सभी पर जल्द से जल्द वीडियो लेकर आएँ। क्लियर है? तो उम्मीद है आप ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स सपोर्ट करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं करके रखा एग्जाम टाउन को, उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप कर लीजिएगा, आगे और भी शानदार वीडियो आपको देखने को मिलेंगी। ये कुछ ऑनलाइन कोर्सेस है, अगर आप चाहते हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, विजिट कर सकते हैं। इस वीडियो के पीडीएफ के लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। और यहाँ पर ये पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगी, तो ये हमारे पुलिस कांस्टेबल की टेस्ट सीरीज है, इसमें ये पीडीएफ हमने डाल दी, तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। क्लियर है गाइस? और इस वीडियो को लाइक नहीं किया कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।